दोस्तों, पैन कार्ड बनाने का लेटेस्ट फास्ट और सिंपल तरीका क्या है, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप नए तरीके से अपने पैन कार्ड के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं और अपनी मर्जी की फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को ऐड कर सकते हैं और अप्लाई करने के बाद 10 से 15 दिन के अंदर आपके घर पर आपका न्यू पैन कार्ड आपको मिल भी जाएगा। कंप्लीट लेटेस्ट प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा।
दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में या फिर लैपटॉप में गूगल में आपको टाइप करना है pan card apply online. इसे आप सर्च करेंगे, फर्स्ट वेबसाइट का लिंक आएगा ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। तो NSDL की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप अपने न्यू पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन मिलेगा। इसके नीचे आप एप्लीकेशन टाइप के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पे आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन मिलता है new PAN Indian citizen form 49 A, simple आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारी कैटेगरीज देखने को मिलेंगी। यहाँ पे आपको इंडिविजुअल को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आपको एप्लीकेंट इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन मिलेगा। इसमें आपको अपनी इन्फॉर्मेशन एंटर करनी है। सबसे पहले आप टाइटल में सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे अपना टाइटल सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप मेल हैं तो श्री को सेलेक्ट करेंगे, अगर आप फीमेल हैं तो आप श्रीमती कुमारी को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है अपना नेम एंटर करने का। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना लास्ट नेम यानी कि सर नेम एंटर करना है, उसके बाद फर्स्ट नेम, उसके बाद अगर आपके नेम में मिडल नेम है तो मिडल नेम में एंटर करेंगे। अगर दोस्तों आपका एक सिंगल नेम है यानी कि आपका सर नेम नहीं है तो आपको अपना सिंगल नेम भी लास्ट नेम यानी कि सर नेम में ही एंटर करना है, आपको फर्स्ट नेम में एंटर नहीं करना है। तो यहाँ पे आपको सही तरीके से अपना नेम एंटर कर देना है। उसके बाद नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कैलेंडर आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे कैलेंडर में से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी को एंटर करना है, जो भी प्रेजेंट टाइम में आपके पास ईमेल आईडी है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक्ड है वो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। उसके बाद नीचे आपको इस बॉक्स को टिक कर देना है, कंसेंट दे देना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको नीचे I am not a robot के बॉक्स को टिक करना है। उसके बाद नीचे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड्स के लिए वेट करना है और आपका एक टोकन नंबर जनरेट हो जाएगा। इस टोकन नंबर को आपको नोट डाउन करके रख लेना है, क्योंकि अगर किसी एरर की वजह से आप यहाँ पे लॉग आउट हो जाते हैं, आप यहाँ से बैक चले जाते हैं, तो यहाँ पे इस टोकन नंबर से आप री लॉग इन करके उसी स्टेप से आगे का प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। इसलिए आपको इस टोकन नंबर को नोट डाउन करके रख लेना है या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको continue with PAN application form के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको फाइव स्टेप्स कंप्लीट करने हैं। पहला स्टेप यहाँ पे गाइडलाइंस का है जिस पे कि टिक लग चुकी है। उसके बाद आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स एंटर करनी है। उसके बाद कॉन्टैक्ट एंड अदर डिटेल्स, उसके बाद एओ कोड डिटेल्स।
उसके बाद डॉक्यूमेंट डिटेल्स, ये सारे स्टेप्स आपको कंप्लीट करने हैं। दोस्तों पर्सनल डिटेल्स में आपको यहाँ पे नीचे तीन ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। पहला ऑप्शन है submit digitally through e K Y C and e sign paperless. अगर आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो दोस्तों इससे आपकी मर्जी की फ़ोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर नहीं आएंगे। इसमें जो भी आपके आधार कार्ड की फ़ोटो होती है वही आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर आएगी और आप अपनी मर्जी के सिग्नेचर अपलोड नहीं कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप अपनी मर्जी की फ़ोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को अपलोड करना चाहते हैं उसके लिए आपको सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, submit scan images through e sign. इस ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद आप अपनी मर्जी की फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। थर्ड ऑप्शन है फॉरवर्ड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट्स फिजिकली। दोस्तों इसके लिए आपको यहाँ पे फिजिकली अपने डॉक्यूमेंट फॉरवर्ड करने पड़ते हैं, इसे आपको इग्नोर करना है अगर आप ऑनलाइन अपने पैन कार्ड को बनाना चाहते हैं। दोस्तों हम यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलेगा whether physical PAN card is required, हम यहाँ पे येस के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिलता है एंटर आधार लास्ट फोर डिजिट्स। दोस्तों हमारे आधार नंबर के जो भी लास्ट के फोर डिजिट्स हैं वो हमें नीचे बॉक्स में एंटर कर देने हैं। उसके बाद नीचे हमें ऑप्शन मिलता है नेम एज पर आधार, यानी कि हमारे आधार कार्ड पे जो भी हमारा नेम है वो सेम टू सेम नेम हमें यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद नीचे हमें ऑप्शन मिलता है full name of the applicant, यहाँ पे हमारा टाइटल ऑलरेडी सेलेक्ट रहता है और हमारा नेम भी हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। और दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है name that you would like printed on PAN card, यानी कि जो भी नेम आपको यहाँ पे इस बॉक्स में देखने को मिल रहा है यही नेम आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर आएगा। तो सही से आपको अपने नेम को चेक कर लेना है। उसके बाद नीचे आपकी डेट ऑफ बर्थ देखने को मिलेगी और यहाँ पे आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। इसमें आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप मेल हैं, फीमेल हैं या फिर ट्रांसजेंडर, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा have you ever been known by any other name, यानी कि आपको किसी और नेम से जाना जाता है। अगर आपका कोई और नेम है तो आप येस के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने अदर नेम की डिटेल ऐड कर सकते हैं। अगर आपका कोई अदर नेम नहीं है तो आप नो को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको अपने पेरेंट्स की डिटेल्स एंटर करनी है। दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा whether mother is a single parent, यानी कि अगर आपकी मदर ही आपकी एक सिंगल पेरेंट है तो आप यहाँ पे ऊपर येस के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और नीचे आप अपनी मदर का नेम एंटर करेंगे तो आप अपने पैन कार्ड पे अपनी मदर का नेम प्रिंट करवा सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने पैन कार्ड पे फादर का नेम प्रिंट करवाना चाहते हैं तो आपको ऊपर बॉक्स को नो करना है और नीचे अपने फादर का नेम एंटर कर देना है। तो दोस्तों फादर का नेम किस तरीके से आपको एंटर करना है वो देख लीजिए। यहाँ पे भी आपको अपने फादर्स का पहले सरनेम यानी कि लास्ट नेम एंटर करना है, उसके बाद फर्स्ट नेम एंटर करना है। अगर मिडल नेम है तो मिडल नेम में एंटर करेंगे। उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलता है मदर्स नेम ऑप्शनल, यानी कि अगर आप फादर का नेम चाहते हैं अपने पैन कार्ड पे तो मदर्स का नेम एंटर करने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिलेगा parents name to be printed on the PAN card. यहाँ पे आप फादर्स का नेम चाहते हैं या फिर मदर्स का, वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। हम फादर्स का चाहते हैं, हम फादर्स नेम को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हमें नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों पर्सनल डिटेल्स का स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब हमें contact and other details enter करनी है।
सबसे पहले यहाँ पे ऑप्शन आता है सोर्स ऑफ इनकम का कि आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, आप सैलरीड पर्सन है या फिर कोई आप बिजनेस करते हैं, प्रोफेशन है। तो अगर आप इसे सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाएंगे कि आप काम क्या करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, income from house property, income from other source, या फिर दोस्तों आप कोई भी काम नहीं करते हैं यानी कि एक स्टूडेंट है तो आप नो इनकम को भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे नो इनकम को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलता है एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन का। तो यहाँ पे आपको नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे, रेजिडेंस एंड ऑफिस। दोस्तों अगर आप अपने घर का एड्रेस देना चाहते हैं तो आप रेजिडेंस को सेलेक्ट करेंगे, अगर आप अपना ऑफिस एड्रेस देना चाहते हैं तो ऑफिस को सेलेक्ट करेंगे। दोस्तों अगर आप किसी अदर स्टेट में जॉब कर रहे हैं तो आप अपने ऑफिस का एड्रेस यहाँ पे दे सकते हैं। हम यहाँ पे अभी अपना रेजिडेंस एड्रेस देंगे, हम रेजिडेंस को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो नीचे हमें अपना रेजिडेंस एड्रेस एंटर कर देना है। सबसे पहले हमें यहाँ पे एंटर करना है flat room door block number. उसके बाद यहाँ पे name of premises, building, village name जो भी है वो एंटर करेंगे। उसके बाद जो भी हमारे रोड है, स्ट्रीट, लैंड, पोस्ट ऑफिस है वो एंटर करेंगे। उसके बाद एरिया, लोकेलिटी, तालुका, सब डिवीज़न क्या है वो एंटर करेंगे। उसके बाद हमारी टाउन है, सिटी है या फिर डिस्ट्रिक्ट वो एंटर करेंगे। उसके बाद कंट्री नेम में हमें सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे हम इंडिया सर्च करेंगे तो इंडिया को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पे स्टेट यूनियन टेरिटरी का ऑप्शन मिलता है, तो हमारी यहाँ पे स्टेट है या फिर यूटी है तो वो हमें यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद हमें यहाँ पे अपने एरिया का पिन कोड एंटर कर देना है। तो हमारी सारी एड्रेस डिटेल्स यहाँ पे एंटर हो जाएगी। उसके बाद हमें ऑप्शन मिलता है ऑफिस एड्रेस का। तो दोस्तों हमने यहाँ पे अपना रेजिडेंस एड्रेस एंटर कर दिया है। अब हमें ऑफिस एड्रेस एंटर करने की ज़रूरत नहीं है। हम सिंपल नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे नीचे ऑप्शन आएगा telephone number and email ID details का। दोस्तों यहाँ पे आपको कंट्री कोड में सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे सर्च करना है इंडिया, तो हमारे सामने आ जाएगा इंडिया 91। सिंपल हमें इसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद एरिया एसटीडी कोड को आपको ब्लैंक छोड़ देना है और टेलीफोन मोबाइल नंबर आपका यहाँ पे देखने को मिलेगा, ईमेल आईडी देखने को मिलेगी और नीचे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है रिप्रेजेंटेटिव एसएसए, यहाँ पे ये नो के ऑप्शन पे सेलेक्ट होगा तो आपको इसे नो ही रहने देना है और सिंपल नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हमारा कॉन्टैक्ट एंड अदर डिटेल्स का स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। अब हमें एओ कोड डिटेल्स का स्टेप कंप्लीट करना है। उसके लिए दोस्तों आप नीचे देख सकते हैं कि हमारी एओ कोड डिटेल्स ऑटोमेटिकली यहाँ पे फिल हो चुकी है। दोस्तों जो भी हमने पहले अपनी डिटेल्स एंटर की है, अपना आधार नंबर एंटर किया है, उसी से जो है यहाँ पे हमारी एओ कोड डिटेल्स एंटर हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है अगर आपकी AO code details automatically add नहीं होती है तो यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है for help on AO code search from the following. तो यहाँ पे जो है आपको ऑप्शन मिल जाता है जिससे कि आप अपनी एओ कोड डिटेल्स फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पे आप इंडियन सिटीज़न को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद नीचे आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपनी स्टेट को सेलेक्ट करना है, सिटी को सेलेक्ट करना है, अपना एरिया नेम एंटर करना है और फेच के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो है आपके एरिया के डिटेल्स जो है वो आ जाएंगी, उसे आप सेलेक्ट करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी एओ कोड डिटेल्स यहाँ पे एंटर हो जाएंगी। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपका ए कोड का स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको अपनी डॉक्यूमेंट डिटेल्स एंटर करनी है। तो डॉक्यूमेंट डिटेल्स में सबसे पहले आपको अपना proof of identity, proof of address and proof of date of birth के डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करना है। दोस्तों सबसे पहले ऑप्शन मिलता है आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी का, इस पर आप क्लिक करेंगे सेलेक्ट के ऑप्शन पे, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट देखने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों जिस भी डॉक्यूमेंट को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे आधार कार्ड को अपलोड करने वाले हैं। हम सिंपल ऊपर सर्च करेंगे आधार, तो यहाँ पे हमारे सामने Aadhaar card issued by the unique identification authority of India का ऑप्शन आएगा, इसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में हमारा डॉक्यूमेंट सेलेक्ट हो चुका है। उसके बाद प्रूफ ऑफ एड्रेस में हमें अपना डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है। हम सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे भी हम आधार को ही सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद proof of date of birth में भी आप सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने आधार कार्ड को ही सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलता है डिक्लेरेशन का। तो डिक्लेरेशन में जो है आपको आपका नेम देखने को मिलेगा और नीचे यहाँ पे आप सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको हिमसेल्फ हरसेल्फ का ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको प्लेस में जो है अपने प्लेस का नेम एंटर कर देना है और यहाँ पे आपको डेट में आज की डेट देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर। यहाँ पे दोस्तों आप अपनी मर्जी की फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं और जो भी आप अपनी फोटोग्राफ को सिग्नेचर को अपलोड करेंगे वही आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर आएगा। अब दोस्तों फोटोग्राफ को अपलोड करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले आप उसका फॉर्मेट देख सकते हैं। उसका फॉर्मेट जो है JPEG में होना चाहिए और उसका मैक्सिमम फाइल साइज़ 50 KB का होना चाहिए। सेम फॉर्मेट है यहाँ पे सिग्नेचर का। तो दोस्तों यहाँ पे फोटोग्राफ को अपलोड करने के लिए सबसे पहले आपको प्लस आइकन पे क्लिक करना है। तो आपकी गैलरी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे जो भी आपने अपनी फ़ोटोग्राफ क्लिक की हुई है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है और नीचे ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपकी फ़ोटोग्राफ यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद नीचे आपको अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है और कुछ सेकंड्स के लिए वेट करना है। तो यहाँ पे आपकी फ़ोटोग्राफ जो है वो अपलोड हो जाएगी। उसके बाद सेम तरीके से आपको अपने सिग्नेचर भी अपलोड कर देने हैं। आपको रेड वाले प्लस आइकन पे क्लिक करना है, गैलरी में से अपने सिग्नेचर की फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है। तो आपके सिग्नेचर यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद नीचे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपके सिग्नेचर भी यहाँ पे सक्सेसफुली अपलोड हो जाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी फ़ोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलता है अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपना एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड करना होता है। जैसे कि दोस्तों हमने अपने proof of identity, proof of address and proof of date of birth के लिए एक ही डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया था, आधार कार्ड। अगर आपने अपना प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए कोई और डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया था और प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए कोई और डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया था, तो जो भी आपने अपने डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किए होंगे वो डॉक्यूमेंट आपको वन बाय वन यहाँ पे अपलोड करने होंगे। दोस्तों सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट का जो फॉर्मेट है वो आप देख सकते हैं कि उसका फॉर्मेट पीडीएफ में होना चाहिए और यहाँ पे मैक्सिमम साइज़ 300 KB का होना चाहिए। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में जो है दोस्तों आप अपने आधार कार्ड को दे सकते हैं।
आप अपने आधार कार्ड की पीडीएफ फाइल को यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। सिंपल आपको यहाँ पे रेड वाले प्लस आइकन पे क्लिक करना है और अपने आधार कार्ड की पीडीएफ फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपकी फाइल यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद आपको ऊपर अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट यानी कि आधार कार्ड यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। यहाँ पे आपको रेड कलर में देखने को मिल जाएगा और ऊपर आपको रिमूव का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपको ये देखने को मिलता है कि रेड कलर में आपका जो फाइल का नेम है वो देखने को मिल रहा है और ऊपर रिमूव का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इसका मतलब कि आपका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट यहाँ पे सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको बताया जाएगा your application is submitted, please confirm details. तो दोस्तों यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो नीचे सबसे पहले आपको अपने आधार कार्ड के फर्स्ट के एट डिजिट्स एंटर कर देने हैं इस बॉक्स में। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाना है और अपनी डिटेल्स को चेक करते जाना है कि जो भी डिटेल्स आपने यहाँ पे एंटर की हैं वो बिल्कुल सही हैं। उसके बाद नीचे आपको प्रोसीड का ऑप्शन मिलता है, आप प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और कुछ सेकंड्स के लिए आपको वेट करना है।
देखिए अगर एक अर्निंग
नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा मोड ऑफ पेमेंट का। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं मोड ऑफ पेमेंट में, online payment through Paytm, online payment through bill desk. तो हम यहाँ पे online payment through bill desk को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो नीचे दोस्तों हमें यहाँ पे वन हंड्रेड सिक्स रुपीज़ की पेमेंट करनी है अपने पैन कार्ड को बनाने के लिए इंक्लूडिंग जीएसटी। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपल नीचे आप स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है इस बॉक्स को टिक करके और प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा कंफर्म पेमेंट का। नीचे आपको पे कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे पेमेंट पेज पे। यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं पेमेंट करने के, जैसे कि net banking, credit card, debit card, QR code, wallet, UPI. जिस भी तरीके से आप पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों जैसे कि हम यहाँ पे क्यूआर कोड के थ्रू पेमेंट करने वाले हैं, हम क्यूआर कोड को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सेलेक्ट your QR के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यूपीआई भीम को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हमें नीचे मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो हमारे सामने एक क्यूआर कोड आ जाएगा। इस क्यूआर कोड को हम अपने गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम एप्लीकेशन से स्कैन करके यहाँ पे सक्सेसफुली पेमेंट कर देंगे। जैसे ही हम यहाँ पे सक्सेसफुली पेमेंट कर देंगे तो हम यहाँ पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे और नेक्स्ट पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा पेमेंट रिसिप्ट का। यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगा ट्रांजैक्शन स्टेटस में सक्सेस। हमें यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आधार ऑथेंटिकेशन का। हमें यहाँ पे आधार ऑथेंटिकेशन को कंप्लीट करना है। उसके लिए हमें नीचे आना है और यहाँ पे हमें कंसेंट दे देना है इस बॉक्स को टिक करके और नीचे हमें ऑथेंटिकेट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा। हमें ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज हमारे सामने ओपन होगा ओटीपी जनरेशन का। हमें ओटीपी जनरेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो नेक्स्ट पेज हमारे सामने ओपन होगा। दोस्तों यहाँ पे जो है हमारा token number, applicant name and Aadhaar number देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमें सबसे नीचे ओटीपी के बॉक्स में जो है ओटीपी एंटर करना है। जो भी हमारे आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उस पर एक ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी हम यहाँ पे एंटर करेंगे और नीचे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
नेक्स्ट पेज हमारे सामने ओपन होगा। कंटिन्यू विद ई साइन के ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है।
ई साइन का ऑप्शन दोस्तों आपको कंटिन्यू
एंड नेक्स्ट पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा प्रोटीन पोर्टल का। तो यहाँ पे दोस्तों हमें अपना ई साइन प्रोसेस कंप्लीट करना है।
उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ
उसके लिए दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ पे ऊपर कंसेंट दे देना है इस बॉक्स को टिक करके।
उसके बाद दोस्तों
उसके बाद नीचे हमें ऑप्शन मिलता है वर्चुअल आईडी आधार का।
आपका
यहाँ पे दोस्तों हमें अपना 12 डिजिट का आधार नंबर इस बॉक्स में एंटर कर देना है और सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो हमारे आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा।
जो आपकी जो आपके रजिस्टर मोबाइल आपको वेरीफाई का ऑप्शन
वो ओटीपी हमें यहाँ पे एंटर करना है और वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो सक्सेसफुली हमारे यहाँ पे ई साइन प्रोसेस भी कंप्लीट हो जाएगा और नेक्स्ट पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा एक्नॉलेजमेंट का।
वहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि दोस्तों आपको
दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं thank you for using online facility for PAN application. Successfully हमारा पैन एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो यहाँ पे सबमिट हो चुका है। अब दोस्तों जो हमने यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई किया है वो हमें यहाँ पे नीचे देखने को मिल जाता है, जिसे कि डाउनलोड करके हम अपने पास रख सकते हैं।
नीचे डाउनलोड
यहाँ पे आपको सिंपल डाउनलोड पीडीएफ के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो ये फॉर्म डाउनलोड यहाँ पे हो जाएगा। इसी जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपसे पासवर्ड पूछा जाएगा। तो पासवर्ड जो है आपको क्या एंटर करना है, तो दोस्तों जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ रहती है उसे आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। सबसे पहले डेट, उसके बाद मंथ, उसके बाद ईयर। जैसे ही आप ये एंटर करेंगे तो आपने जो भी फॉर्म अप्लाई किया है उसके सारे डिटेल्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी।
तो आपका फॉर्म जो है वो डाउनलोड इसको ओपन करेंगे आपका
तो दोस्तों इस तरीके से जो है NSDL पोर्टल से आप अपने न्यू pan card के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
दोस्तों इस तरीके से आप अपने न्यू pan card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आई होप कि कंप्लीट प्रोसेस आपको समझ में आया होगा, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। दोस्तों अगर आप अपने किसी फैमिली मेंबर या फिर फ्रेंड्स के pan card में करेक्शन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। एंड दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.